हेलो डियर स्टूडेंट, आज जो मैं आप लोगों को ME-504 industrial engineering subject में जो टॉपिक आज हम लोग डिस्कस करेंगे उसका नाम है type of production and type of Organization। ठीक है, इससे पहले वाले जो लेक्चर मैंने आप लोगों को बताया था, अ, उस लेक्चर में मैंने आप तो एक तो आपको इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग, ठीक है, बेसिक कॉन्सेप्ट के बेसिस पर देखा जाए तो इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग होता क्या है उसके बारे में बताया था। ठीक है, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग में, अ, जो, अ, वर्क सिस्टम होता है वो किस तरह से होता है, उसमें जो एक प्रोफेशनल, अ, वर्क सिस्टम होता है वो कैसे करता, काम करता है, ठीक है, एक दूसरे में कम्युनिकेशन किस तरह का, अ, मतलब, अ, रिक्वायर्ड होता है, तो ये सब चीज़ों के बारे में मैंने आपको, अ, पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था। ठीक है, साथ ही मैंने आपको ये बताया था कि इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग के लिए अगर हम एग्जाम्पल के बेसिस पर देखें तो इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग के वर्क सिस्टम को हम किसी भी Organization को, अ, उसके Production को बढ़ाने के लिए, ठीक है, मान लीजिए कोई, अ, अ, एक पूरा, अ, Production सिस्टम है और आपको लग रहा है कि उस, उस Production सिस्टम में जो भी आपका, अ, इंडस्ट्रियल इंजीनियर है या इंडस्ट्रियल, अ, इंजीनियर में, इंजीनियरिंग में जो भी आपके वर्कर हैं, ठीक है, या जो भी वहाँ पे एम्प्लॉयज़ हैं या जो भी रिलेटिव, अ, पर्सनस हैं वहाँ पे, तो उनका काम ये होता है कि एक तो Organization को और बेहतर, मतलब और बेहतर से बेहतर तैयार करना, ठीक है, उसमें जो भी सुधार की गुंजाइश है उनको पूरा करना, ठीक है, और जहाँ पर आपको लगता है कि कुछ चीज़ों को इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है, कुछ चीज़ों में इम्प्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है, उन सबको एज पर गाइडलाइन या एज पर पॉलिसी के अकॉर्डिंग उनमें परिवर्तन लाना। ठीक है, तो एक ये तो इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग से संबंधित। ठीक है, फिर मैंने आपको सेकंड पॉइंट बताया था कि वर्क ऑफ इंडस्ट्रियल इंजीनियर, मतलब एक इंडस्ट्रियल इंजीनियर काम क्या करता है, वहाँ पर उसका काम क्या होता है। तो जैसे मैंने दो चार चीज़ों को मैं आप लोगों को जो मैंने वहाँ पर बताया था कि एक तो कम्युनिकेशन सेटअप जो होता है वो बहुत बेहतर होता है उसका, ठीक है, टोटली ऑफिस वर्कर तो होता नहीं है वो कि टोटली ऑफिस में बैठा हुआ बंदा हो, जैसे फील्ड वर्कर बंदा होता है, ठीक है, जो लोगों से संवाद करता है, मिलता है जुलता है, काम की सिचुएशन को समझता है। ठीक है, फिर उसके बाद हमने बात की थी, अ, टाइप ऑफ Production की, है ना। तो टाइप ऑफ Production में जब हमने बात की थी बेटा, तो टाइप ऑफ Production में हमारा, अ, जो मोटिव था कि हमें इन चीज़ों पे ध्यान देना है कि जब भी कोई इंडस्ट्री की बात हो, जब भी कोई कंपनी की बात हो, या जब भी कोई किसी Organization की बात हो, ठीक है, तो अगर हम, अ, Production की बात करते हैं तो Production को तीन कैटेगरी में डिस्ट्रीब्यूट किया गया था, मैंने आपको बताया था। सबसे पहला आपको क्या बताया था, जॉब Production, सेकंड बताया था मैंने बैच Production, और थर्ड बताया था आप लोगों को कंटिन्यूअस और फ्लो Production. ठीक है, तीनों के बारे में हमने डिस्कस भी किया था हल्का हल्का, और मैंने चूँकि मुझे याद, आप लोगों को याद होगा कि जब मैंने आपको टाइप ऑफ Production बताया था तो उसके बाद फिर मैंने आपसे बोला था कि इनके Production के टाइप का जो डीप डिस्कशन है, ठीक है, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। तो इस लेक्चर में हमारा जो मेन फोकस रहेगा वो टाइप ऑफ Production के जो आ, मतलब तीनों टाइप हैं उन पर एक डीपली तरीके से आ, उस चीज़ को समझना, ठीक है। और Production को जब हम कैटर कैटेगराइज करते हैं, मतलब टाइप में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, तो हर एक सेक्टर का दूसरे से कोई रिलेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है, तब तो वो टाइप ऑफ Production को रिप्रेजेंट करेगा, है ना। तो यही हमारा मेन फोकस रहेगा। और जो हमने पिछले लेक्चर में जो पूरा ये इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ा है, ठीक है, उसका मैंने एक सिंपल सा आपको ब्रीफ कर दिया है, ताकि जब आप उसको पढ़ेंगे ना तो उसको आप बेहतर से बेहतर तरीके से आगे की सिचुएशन में जो आपके आ, मतलब मैं बताऊं उस चीज़ को आप बेहतर तरीके से समझ सकें, ठीक है। तो जब एक इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग के वर्क के हिसाब हुआ तब मैंने आपको बताया, और इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग एक सिस्टम या एक पूरा अरेंजमेंट होता है, उसके बेसिस पर मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो आज हम स्टार्ट करते हैं type of Production and type of Organization, ठीक है जी, ठीक है, ओके। सो सबसे पहले तो वही, जब भी हम कोई टॉपिक पढ़ते हैं तो क्या शर्तें हैं, क्या उसकी इंपॉर्टेंस है। देखिए, स्ट्रॉन्ग टाइम मैनेजमेंट स्किल जो मैंने आपको पिछली बार जो लेक्चर में था वो यही चीज़ यहाँ पर है, क्योंकि जब हम Production की बात करते हैं तो वहाँ पर टाइम बेसिस की रिक्वायरमेंट बहुत अधिक होती है, ठीक है। मैकेनिकल एटीट्यूड ये होना चाहिए, क्योंकि आप एक मैकेनिकल इंजीनियर अगर हैं तो ये तो आपको कंपलसरी है, ये ये तो शर्त है कि आपको अगर इंजीनियर बनना है और वो भी मैकेनिकल इंजीनियर बनना है तो आपके अंदर एक मैकेनिकल एटीट्यूड होना चाहिए, ठीक है। Good common sense, strong design organization efficiency और क्वांटिटेटिव स्किल, ठीक है। ये बेसिक से कुछ प्री रिक्वेस्ट टॉपिक है जो हम इस टॉपिक के रिगार्डिंग हम लोगों को अंडरस्टूड है कि इन चीज़ों पर हमारा फोकस होना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं हम रियल लाइफ एग्जांपल की। तो जब हम टाइप ऑफ Production की बात करते हैं बेटा, या टाइप ऑफ Organization की बात करते हैं, तो ठीक है, तो टाइप ऑफ Production की बात करें तो जैसे फूड प्रोसेसिंग फैक्ट्री होती है वो टाइप ऑफ Production का ही पार्ट होती है, ठीक है, एक जो रियल लाइफ एग्जांपल है। उसके बाद जो क्लॉथ इंडस्ट्री होती है वो भी आपकी टाइप ऑफ Production का ही एग्जाम्पल है, ठीक है। कभी कभी क्या होता है, छोटे छोटे मतलब छोटे छोटे कंपोनेंट के या छोटे छोटे जो प्रोडक्ट होते हैं वो बल्क मतलब क्वांटिटी में क्या होते हैं कि Production होता है, है ना, तो वो भी एक तरह का रियल लाइफ एग्जाम्पल है, ठीक है। अब होता ये Organization में है, इन दी Organization, ठीक है। अब किस टाइप के Organization में कौन सा प्रोडक्ट आ, मतलब बनता है वो हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो ये तीनों जो एग्जाम्पल हैं वो डायरेक्ट रिलेट करते हैं किससे, एक तो आपका टाइप ऑफ Production से और दूसरा Organization से, ठीक है। नाउ अब बात करते हैं हम कंटेंट की, जो हम कंटेंट यहाँ पर डिस्कस करेंगे, type of production, introduction of Organization, type of organization, learning outcome, research scope और रेफरेंस। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। Type of production. Type of production मैंने जो बताए थे आपको, jobs of production, batch production, flow production और कंटिन्यूस Production. ठीक है, जो मतलब जो फ्लो Production होता है उसी को हम कंटिन्यूस Production भी बोलते हैं। ठीक, अब जॉब Production क्या होता है? देखिए, job production where item are made individually and each item is finished before the next one is started. अब यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको केक आपके सामने दिख रहा होगा, तो ये केक जो है ना वो जॉब Production का एक रियल लाइफ एग्जाम्पल है। क्यों? देखिए, जॉब Production में क्या है, where items are made individually, एक ही आदमी बनाएगा, and each item is finished before the next one is start. ठीक है, मतलब कि जब तक आपका प्रोडक्ट जो आपने बनाया वो खत्म नहीं होगा तब तक आप दूसरा प्रोडक्ट, दूसरा प्रोडक्ट सेम प्रोडक्ट मतलब दोबारा से नहीं बनाएँगे। देखा होगा आपने केक क्या होता है, जैसे मान लो अगर केट एक, एक, एक फिक्स क्वांटिटी में मान लो उन्हें बना भी दिया, ठीक है, तो उस क्वांटिटी को वो कभी भी ओवरलैप नहीं करते। मतलब उन्हें पता है कि जब ये क्वांटिटी बिक जाएगी तभी हम ऑर्डर के बेसिस पर करेंगे। एक तो ये होता है। तो ये दूसरा क्या होता है, केक जब हम एक प्रेजेंट से पास्ट की तरफ जाते हैं तो केक एक ऐसी, मतलब जैसे मान लीजिए कि सपोज that आपके घर में अगर फ्रिज ना होती आज की सिचुएशन में, तो केक भी जॉब Production के अकॉर्डिंग ही काम करते। ठीक है, अब क्या हो रहा है कि चीज़ों को मतलब ज़्यादा समय तक रखने के लिए इस तरह के आ, मतलब अरेंजमेंट होते जा रहे हैं कि हम उनको थोड़ा सा कैटेगराइज अलग कर सकते हैं। बट जो आपका एक केक का अगर कोई इंडस्ट्री, इंडस्ट्री तो छोड़िए, एक बहुत छोटी सी शॉप की बात करते हैं हम, ठीक है, तो वहाँ पर आप ऑर्डर देने जाते हैं, आपके लिए उसी ऑर्डर के हिसाब से वो केक बनाता है और उसी ऑर्डर के हिसाब से आपका केक बन के तैयार हो जाता है और आपको मिल जाता है। ठीक है, इसके लिए इम्पोर्टेंट क्यों है, क्योंकि आपको किस तरह का केक चाहिए, कितनी क्वांटिटी का चाहिए, ठीक है, आपका डिज़ाइन क्या होना चाहिए, आपके उस पर आपको लिखना क्या है, उस पर पूरा अरेंजमेंट कैसा है, कलर कैसा रखना है, तो ये सारी चीज़ें जब आपकी मेंटलिटी में होती है तो सामने वाला जब तक ऑर्डर नहीं होता तब तक उस चीज़ को नहीं करता है। ठीक है, तो ये, ये एक एग्जाम्पल है बेस, बेसिक। ठीक है, दूसरा मैं अगर जॉब Production एग्जाम्पल और आपको दूं तो जैसे क्लॉथ की बात करें, कपड़ों की बात करें, अब आप किसी टेलर के पास जाते हैं तो टेलर क्या अपने पास कभी कपड़े सिल के ऑलरेडी रखता है? नहीं रखता है। जब तक ऑर्डर नहीं होगा तब तक नहीं सिलेगा। क्यों? क्योंकि सामने वाले की हाइट कितनी है, सामने वाले की आ, मतलब जो कपड़े पहनने की जो फिटनेस है वो कैसी है, वो सारी चीज़ें कब आती हैं, जब आप उसका नाप लेते हैं, ठीक है। तो एक टेलर जो होता है वो डिपेंड करता है ऑर्डर पे, ठीक है। आपने ऑर्डर देगा तभी आपका चीज़ें आपकी बनेंगी, ठीक है। तो वो हो गया आपका जॉब Production का बेस्ट एग्जाम्पल, ठीक है। तो ये दो एग्जाम्पल से आपको आइडेंटिफाई हो गया होगा कि job production it means that कि एक तो ऑर्डर पर डिपेंड करता है और दूसरा उस प्रोडक्ट को अकेला व्यक्ति फिनिश करता है, ठीक है, ठीक है। सो ये हो गया। उसके बाद अगर हम बात करें बैच Production की, तो बैच Production क्या होता है? Batch production where group of item are made together, ठीक है। मतलब ये जो Production होगा, सिंपल सी बात है, एक व्यक्ति से नहीं, एक से ज़्यादा से होगा, मतलब कि बैच बाई बैच में होगा, ठीक है। मान लीजिए कोई प्रोडक्ट है, पाँच बैचेस में कंप्लीट होता है, ठीक है। मतलब एक बार ये बंदा ये करता है, फिर दूसरी पोजीशन पे जाके उसी प्रोडक्ट पे ये काम होता है, फिर तीसरी पोजीशन पे जाके उसका ये काम होता है, चौथी पे मान लो फाइनलाइज हो जाता है, फिर उसके बाद वो प्रोडक्ट मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, ठीक है। तो ये एक बैच Production की एग्जाम्पल है। देखिए नीचे मैंने एग्जाम्पल दिया, एक मैकेनिकल इंजीनियर्स के बेसिस पर मैंने एक आपको एग्जाम्पल दिया है कि जैसे कोई रॉ मटेरियल है, उसको हीटेड किया तो एज पर सिचुएशन के हिसाब से आपने बनाया, ठीक है। बनाने के बाद अब आपको लगा है कि उसमें कुछ एक्स्ट्रा मतलब मटेरियल है जो उसको रिमूव करना है, तो उसके लिए कटिंग करेंगे आप, ठीक है। ये उसके बाद फिर जब आपकी कटिंग कटिंग हो जाती है तो फिर आप चेक करते हैं कि उसको ग्राइंडिंग मशीन से स्मूथ एज उसकी तैयार करनी है, तो वो करते हैं। फिर बेसिक मैकेनिकल प्रोसेसर लगा देते हैं, मतलब कि जैसे लेथ मशीन से आपको और जिस तरह से डिज़ाइन कंप्लीट करना है उस तरह से डिज़ाइन आप लगा देते हैं, ठीक है। तो उससे क्या होता है कि ये एक सिंगल प्रोडक्ट अलग अलग बैचेस में कंप्लीट हो रहा है, तो इसको हम बोलेंगे बैच Production, ठीक है जी। फिर बात करते हैं फ्लो और कंटिन्यूस Production. अब फ्लो और कंटिन्यूस Production जो होता है बेटा, वो कभी भी डिमांड पे कभी भी आश्रित नहीं होता है। मतलब जैसे आपने कहा कि फ्लो Production की बात है, तो फ्लो Production क्या होता है कि पूरे अगर हम वीक की बात करें या ट्वेंटी फोर आवर थर्टी मतलब twenty four hour seven days, अगर हम हफ्ते भर की बात करें तो ऐसा Production जो सातों के सातों दिन, ठीक है, ट्वेंटी फोर आवर कंप्लीट हो रहा हो। अब जैसे क्या होता है, जो जो इंडस्ट्री ऐसी होती है जहाँ पर कोई सिंगल आइटम है या सिंगल से ज़्यादा आइटम है जो रोज़ डेली बन रहे हैं, ठीक है, बल्क में बन रहे हैं, ठीक है, उसको बोलेंगे हम कंटिन्यूस Production. उसमें कभी भी डिमांड की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, ठीक है, उस वो उसकी रिक्वायरमेंट होती है सिर्फ मार्केट की, तो मार्केट के हिसाब से ही उसकी डिमांड कंसीडर होती है और उसी हिसाब से उसका Production होता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि किसी इंडस्ट्री को आपने दो या तीन Production दिए और आपका ऐसा हो जाए।
तो ये बैच Production हो गया था और आपका जो कंटिन्यूस Production हो गया वो आपका मीन्स कि अगर आपका आ, कोई प्रोडक्ट बिना किसी डिमांड के, ठीक है, केवल मार्केट सिचुएशन के बेसिस पर अगर 24 आवर उसका Production हो रहा है, ठीक है, seven twenty four hour seven days completely अगर वीक के हिसाब से देखा जाए तो हो रहा है, अगर काम हो रहा है तो उसका मतलब ये है कि वो कंटिन्यूस Production का ही एग्जाम्पल है, ठीक है। जैसे ऑयल Production की बात करें, जैसे ऑयल रिफाइनरी की बात करें तो ऑयल रिफाइनरी जितनी भी होती हैं वहाँ पर तो ऑयल रिफाइन हो ही रहा है, ठीक है। अब वहाँ तो उनको तो पता नहीं है कि कितनी डिमांड है, उनका तो जो ट्वेंटी फोर आवर जो काम है वो चल ही रहा है, ठीक है। तो वो क्या होगा, एक कंटिन्यूस Production का एग्जाम्पल होगा, ठीक है। अब जैसे हम खाने से संबंधित कोई भी अगर आइटम की बात करें, ठीक है, तो उसका Production रेगुलरली हो रहा है, ठीक है। जैसे हम आटा मिल की बात करें तो बड़े बड़ी जो आटा मिल होती है वहाँ पे जब आटा आ, मतलब तैयार होता है और उस पैकिंग होती है तो वो चीज़ें कंटिन्यूस चलती रहती हैं, ठीक है। ऐसे ही हम पॉपुलर ड्रिंकिंग की बात करें, जैसे कोल्ड ड्रिंक्स की बात करें, ठीक है, और ये सारे मैंने जो एग्जाम्पल आपके सामने रखे हैं ये कंटिन्यूस Production के एग्जाम्पल हैं, ठीक है जी। फिर बात करते हैं फैक्टर अफेक्टिंग Production. कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो Production को अफेक्ट करते हैं? एक तो नेचर, नेचर मतलब कि land and other natural resources. Land मतलब कि जहाँ पर आपने Production आप कर रहे हैं वो एरिया उसके लिए सुटेबल है कि नहीं है, ठीक है। दूसरा, जो आप रिसोर्सेज आपके पास हैं, जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, वो इन्वायरमेंट के हिसाब से या एटमॉस्फेयर के हिसाब से वो पर्टिकुलर Production के लिए सुटेबल है कि नहीं है, ठीक है। तो एक नेचर जो होता है वो इफेक्ट करता है किसी भी Production को, ठीक है। दूसरा होता है लेबर, लेबर मतलब ह्यूमन इफेक्ट। तो जब ह्यूमन एफर्ट की बात करते हैं तो उसमें अगर हम लेबर को बात करें या एम्प्लॉयज़ की बात करें तो वो भी Production को कहीं ना कहीं अफेक्ट करता है, ठीक है। क्योंकि अगर मान लो बहुत सिस्टमेटिक तरीके से काम हो रहा है, ठीक है, तो आपका Production क्या होगा कि एक जो लेवल है उससे हमेशा ऊपर ही रहेगा। लेकिन अगर मान लो सिस्टमेटिक तरीके से लेबर काम नहीं कर रही है तो आपका Production क्या होगा, डिक्रीज होगा, डिक्रीज होगा तो इफेक्टिव होगा। तो दोनों चीज़ों में है कि अगर अच्छा काम कर रही है तो Production इंप्रूव हो रहा है, ये भी इफेक्टिव इफेक्ट हो रहा है, और अगर Production बिलो जा रहा है तो ये भी आपका इफेक्ट है, ठीक है। तो लेवल लेवल पर भी देखा जाए तो आपका Production इफेक्ट करता है, ठीक है। उसके बाद कैपिटल, कैपिटल में जैसे फैक्ट्री की बिल्डिंग है, मशीनरी है, टूल्स है, रॉ मटेरियल है, इन सब के बेसिस पर भी हम कह सकते हैं कि Production इफेक्ट करता है। रॉ मटेरियल कितना चाहिए, कितना आपके पास है, कितने की रिक्वायरमेंट है, डेली बेसिस पर कितना चाहिए, टूल्स कैसे हैं, नए टूल्स हैं, पुराने टूल्स हैं, अगर पुराने टूल्स हैं तो उससे जो ऑपरेशन हो रहे होंगे वो शायद उतने क्लियरली साफ सुथरे नहीं हो पा रहे होंगे। मशीनरी की बात करें, चाहे हम फैक्ट्री बिल्डिंग की बात करें तो फैक्ट्री जो बिल्डिंग है उसका स्ट्रक्चर कैसा है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें डिपेंड करती हैं कि आपका Production कैसा होगा। डेफिनेटली बात है कि इफेक्ट करेगा Production, ठीक है। उसके बाद एंटरप्राइज, एंटरप्राइज मतलब कि जो पर्टिकुलर Organization है, Organization मतलब कि जैसे मान लीजिए सेम कोई एक प्रोडक्ट है, उसी प्रोडक्ट की चार कंपनियां हैं, ठीक है। अब चार कंपनी में कोई एक कंपनी का प्रोडक्ट मार्केट में सबसे ज़्यादा मिलता है और सबसे ज़्यादा उसको खरीदते हैं लोग। क्यों खरीदते हैं? कि कहीं ना कहीं उस Organization का इम्पैक्ट कस्टमर के ऊपर अच्छा होगा, इफेक्टिव होगा, ठीक है, इसलिए उसकी ज़्यादा डिमांड रहती है। तो एंटरप्राइज का भी उतना ही इफेक्ट होता है, ठीक है जी। तो ये आपके मेन फैक्टर्स हैं जो किसी भी Production को इफेक्ट करते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं हम जैसे सिंपल प्रोडक्टिविटी की। अब अगर नेक्स्ट कंटेंट की बात करें प्रोडक्टिविटी, तो प्रोडक्टिविटी में भी define as the ratio between output and input, मतलब कि जो आपका आउटपुट है और जो इनपुट है उसके रेशियो को हम क्या बोलते हैं, मैथमेटिकली अगर बोला है तो प्रोडक्टिविटी बोलते हैं, ठीक है। Output are the number of item produce, जो मतलब जितने भी आपने आइटम प्रोड्यूस किए हैं वो आउटपुट की कैटेगरी में आते हैं, नंबर ऑफ आउटपुट्स कंसीडर होते हैं। Inputs are the various resources employees, मतलब कि इनपुट क्या है कि जो जो आपके पास रिसोर्सेस हैं, एम्प्लॉयज़ हैं, ये सब चीज़ें क्या है, ये आपके इनपुट्स हैं। आउटपुट्स क्या है आपके, जैसे प्रॉफिट हो गया, जो आपको पैसा मिला वो आपका, ठीक है, आपका आउटपुट हो गया एग्जाम्पल। उसका प्रोडक्ट वो आपका आउटपुट हो गया, अप्रेजल आउटपुट हो गया, सोशल बेनिफिट्स आउटपुट हो गया, ठीक है, आपको जो पैसा मिल रहा है वो आउटपुट हो गया। और इनपुट के एग्जाम्पल बात करें तो लैंड हो गया, बिल्डिंग हो गया, इक्विपमेंट हो गया, मनी हो गई, मशीन हो गई, लेबर हो गई, ये क्या है, ये इनपुट के एग्जाम्पल है, ठीक है। तो जब हम आउटपुट और इनपुट की बात करते हैं तो आउटपुट नंबर ऑफ आइटम, ठीक है, जो हम प्रोड्यूस करते हैं, और इनपुट्स क्या है जिसके लिए हमें रिसोर्सेज की आवश्यकता होती है, उनको हम इनपुट्स के बेसिस पर कंसीडर करते हैं, ठीक है। आउटपुट के एग्जाम्पल बता दिए मैंने, इनपुट के एग्जाम्पल बता दिए, ठीक है जी। तो ये प्रोडक्टिविटी। अब हम बात करते हैं Organization की। तो Organization is a mechanism और structure that enable living things to work efficient effectively together. मतलब Organization क्या है, एक मैकेनिज्म है, एक स्ट्रक्चर है जिसमें क्या होती है कि वर्कर आपस में मिलके, ठीक है, आपस में मिलके, आपस में रह के एक इफेक्टिव वर्क को कंप्लीट करते हैं, ठीक है। तो उसको हम Organization बोलते हैं। Organization is the pattern of way is which large number of people engage in the complexity of task, ठीक है, relate themselves to each other in systematic stabilization establishment of mutually agreed purpose, ठीक है। मतलब कि Organization क्या है, एक तरह का पैटर्न है, एक तरह का क्या है कि एक तरह का अरेंजमेंट है जिसमें large number of people engage रहते हैं, किसी के लिए, कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ टास्क के लिए, रिलेट उससे संबंधित जो आपको रिलीज, मतलब जो भी चीज़ों को सॉल्व करना है उसको कंप्लीट करना है उसके लिए, सिस्टमेटिक इस्टेब्लिशमेंट के लिए, ठीक है, ये क्या है, एक Organization का ही पार्ट होता है, ठीक। अब बात करें हम टाइप ऑफ Organization, तो टाइप ऑफ Organization की बात करते हैं तो Organization को तीन कैटेगरी में डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। नंबर एक लाइन, ठीक है, और लाइन मिलिट्री और स्केलर एक ही होता है, और दूसरा होता है फंक्शनल और तीसरा होता है लाइन एंड स्टाफ, ठीक है। अब देखिए लाइन मिलिट्री और स्केलर और फंक्शन और लाइन एंड स्टाफ, ठीक है, ये तीन कैटेगरी में हम Organization को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, ठीक है। अब कई ऐसे सेक्टर होंगे जिसमें प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट Organization भी होंगी, गवर्नमेंट Organization भी होंगी, सेमी गवर्नमेंट Organization भी होंगी, ठीक है। तो वो किस कैटेगरी में आती हैं वो हम आइडेंटिफाई करेंगे जब तीनों को डीपली तरीके से पढ़ लेंगे, ठीक है। ठीक है जी, तो सबसे पहले हम बात करते हैं लाइन, ठीक है, मिलिट्री एंड और स्केलर Organization। देखो लाइन, जब हम लाइन Organization की बात करते हैं based upon relative authority and responsibility rather than one of the nature and kind of operation और एक्टिविटी। देखिए लाइन Organization हमेशा डिपेंड करती है uh, जो भी Organization है उसमें अथॉरिटी क्या है और उसमें रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है, उसके बेसिस पर हम कह सकते हैं कि लाइन और मिलिट्री और या स्केलर Organization है, ठीक है। नाइदर कि उसमें ऑपरेशन क्या हो रहा है और कौन-कौन से हो रहे हैं, कौन-कौन से ऑपरेशन अप्लाइड है, कौन-कौन सी एक्टिविटी हो रहा है, इस पर डिपेंड ना करके किस पर डिपेंड करता है, अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के ऊपर, ठीक है। The immediate superior given order to the subordinate, assign duties, dismiss and take discipline action against them. मतलब कि लाइन जो आपका या स्केलर Organization होता है उसमें क्या होता है कि जो बंदा जिसके ऊपर होता है वो उसको डायरेक्ट क्या करता है, ऑर्डर देता है और, और उसको काम असाइन करता है फॉर the duty purpose. तो उसके, उसके पास ये अथॉरिटी होती है कि वो उसको डिसमिस भी कर सकता है और उसके पास उससे उसके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन भी ले सकता है, ठीक है। तो ये होता है आपका लाइन Organization। लाइन मतलब कि एक लाइन तो है लेकिन उसके नीचे वाला बंदा डिपेंड कर रहा है पूरा उसके बॉस के ऊपर। तो जो उसका मतलब एक्चुअल बॉस है, मतलब जो उसका वर्किंग स्टाइल बॉस है, वो उसके अपर जो ऊपर है वो है जो उसको ड्यूटी असाइन कर रहा है, जो उसको काम दे रहा है, बस वही उसका सब कुछ है, ठीक है। तो इस तरह की जितनी Organization होती है वो आपकी स्केलर Organization में आती है, ठीक है। It is suitable to auto, uh, automatic and continuous process industry such as, uh, paper, sugar, etc. मतलब कि ये सुटेबल किसके लिए? जो ऑटोमेटिक इंडस्ट्री है, जो कंटिन्यूस प्रोसेस इंडस्ट्री है, उनके लिए सबसे बेस्ट एग्जांपल है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसमें क्या होता है, जैसे पेपर मिल है, शुगर मिल है, अब मान लो कोई पेपर मिल है, अगर मान लो उस पर रेगुलरली काम हो रहा है तो उसमें अगर उससे अथॉरिटी बंदा अगर उसको असाइन ड्यूटी कर रहा है और बता रहा है कितना ड्यूरेशन टाइम में इतना काम कंप्लीट करना है, तो उससे आपका Production पे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है, ठीक है। जो Production आपने सोचा है उतना ही Production आपको मिलता है।
अब उसका अगर हम वर्क मैनेज वर्क मैनेजमेंट की बात करें किसके लिए, स्केलर Organization के लिए, तो जैसे एक वर्क मैनेजर है, उसके लीजिए मान लीजिए कि दो सुपरिटेंडेंट है, एक सुपरिटेंडेंट वन एक सुपरिटेंडेंट टू। अब सुपरिटेंडेंट वन को फील्ड दो फील्ड मैनेजर कोऑर्डिनेट कर, मतलब दो फील्ड मैनेजर को कोऑर्डिनेट करता है, ठीक है, और सेकंड जो सुपरिटेंडेंट है वो अलग दो फील्ड मैनेजर को। अब ये जो चार फील्ड मैनेजर हो जाते हैं जिनके दो अलग अलग क्या है, सुपरिटेंडेंट है, मतलब सुपरिटेंडेंट वन के दो अलग है और सुपरिटेंडेंट टू के दो अलग है। लेकिन जब वर्कर की बात होती है तो वर्कर पर इन फील्ड मैनेजर का सबका एक क्या होता है, इफेक्ट होता है, ठीक है। तो सुपरिटेंडेंट क्या करता है, फील्ड मैनेजर को टास्क देता है, टा, और फील्ड मैनेजर किसको देता है, वर्कर को टास्क देता है, ठीक है। तो यहाँ पर फील्ड मैनेजर क्या हो गया, एक कांस्टेंट मतलब पोस्ट हो गई जो मतलब number of category number of person में हो सकती है, जैसे दो चार छः आठ दस, जितना बड़ा स्पेस होगा उतने फील्ड मैनेजर की रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। वर्कर उससे कई गुना ज़्यादा होंगे, तो जो वर्कर होते हैं उनको फील्ड मैनेजर मतलब डील करता है, और फील्ड मैनेजर को कौन डील करता है, सुपरिटेंडेंट, और सुपरिटेंडेंट को डील कौन करता है, वर्क मैनेजर। तो इस तरह की जितनी भी Organization होती है उसमें work manager direct work worker से आके नहीं मिलेगा, वो उसके पास जो चैनल सिस्टम है वो उसी के अकॉर्डिंग काम कर सकता है। मतलब वर्क मैनेजर को अगर कोई आ, मतलब ऑर्डर देना होगा तो वो सिर्फ सुपरिटेंडेंट को दे सकता है, ना कि वर्कर को, ठीक है। तो ये होती है आपकी स्केलर या लाइन या मिलिट्री Organization, ठीक है। अब बात करते हैं हम फंक्शनल Organization। फंक्शनल Organization का मतलब होता है is also a line type organization with the difference that instead of one formed one foreman which being master or spe- uh, specialist of everything therefore hard to find. देखो क्या होता है, जब हम फंक्शनल मैनेजमेंट की बात करते हैं तो इसमें जो Organization होता है उसको हम क्या करते हैं, काम के बेसिस पर एक, एक सिस्टम के अरेंजमेंट पर रखते हैं, ठीक है। Here every, here everyone has direct and equal authority over the worker. मतलब कि जैसे वर्कर है और वर्कर के ऊपर जितनी भी अथॉरिटी है वो सबकी सब कैपेबल है कि वर्कर से वो डायरेक्ट बात कर सकती हैं। It means that ये होता है आपका फंक्शनल डिपार्टमेंट या फंक्शनल सॉरी Organization, ठीक है। तो फंक्शनल Organization में ये होता है कि अगर वर्कर के ऊपर कोई भी अथॉरिटी हो, चाहे वो फील्ड मैनेजर हो, चाहे वो सुपरिटेंडेंट हो, चाहे वो मैनेजर हो, सभी सभी लोग उसको ऑर्डर दे सकते हैं, ठीक है। तो वो होती है आपकी फंक्शनल Organization, ठीक है। मतलब एक बंदे के ऊपर डिपेंड नहीं होती है वर्कर, उसको कोई भी दे सकता है ऊपर से लेके नीचे तक। और दूसरा ये होता है कि वर्कर, जैसे जो वर्कर वहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है, तो वर्कर जो काम कर रहा है तो उसको काम के सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है, तो वो अपनी बात को फील्ड मैनेजर के, अगर फील्ड मैनेजर को उसने मान लो बताई और फील्ड मैनेजर मान लिया बहुत खड़ूस टाइप का है, मतलब वो उसकी बात को नहीं, उसने सोचा कि अरे ये एक वर्कर, मैं एक फील्ड मैनेजर और ये मेरे को सजेस्ट करेगा, तो अगर हो सकता है वो आपके, आपकी बात को ऊपर तक ना रखे, तो आप उसमें क्या होता है, इस तरह के जो Organization होता है उसमें आप डायरेक्ट जाके अपने चाहे तो सुपरिटेंडेंट से बात करते हैं, चाहे तो आप मैनेजर से भी बात कर सकते हैं। वो आपके पास एक ओपन प्लेटफॉर्म होता है, उसके लिए कोई आपके लिए बंदिश नहीं होती है, ठीक है। आप जा सकते हैं अगर ज़रूरत लगती है तो, ठीक है। तो ये हो गया आपका फंक्शनल Organization. उसके बाद फिर line and staff Organization. Line and staff Organization में क्या होता है कि दो टाइप में आ, आ, मतलब अथॉरिटी को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। The line executive related super supervisory and authority and control over the work of their, ठीक है। देखिए इसमें क्या होता है, बता देता हूँ मैं आपको। लाइन एंड स्टाफ Organization में क्या होता है कि हम दो कैटेगरी में उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। एक हो गया ऑफिस एग्जीक्यूटिव, एक हो गया आ, मतलब फील्ड एग्जीक्यूटिव, ठीक है। आप मान लो एक फील्ड एग्जीक्यूटिव है वो अपने अकॉर्डिंग काम करवा रहा है, एक ऑफिस एग्जीक्यूटिव है वो अलग से काम करवा रहा है, ठीक है। अब ऑफिस जो एग्जीक्यूटिव होता है वो क्या करता है कि सॉफ्टवेयर के बेसिस पर आ, या अदर मतलब सोर्स फील्ड के अदरवाइज जो सोर्स होते हैं वहाँ से सोर्स जनरेट करके अपने व्यू रखता है, मतलब अपनी एडव, एड, अपनी एडवाइजरी सॉरी अपना एडवाइस देता है कि इसमें हम ये संशोधन करेंगे तो प्रोडक्शन में Production में ये चीज़ें इंप्रूव हो सकती हैं, ठीक है। लेकिन जो लाइन एग्जीक्यूटिव होता है वो क्या होता है, वर्क से डायरेक्ट कनेक्टेड होता है, ठीक है। तो उसको आप एडवाइस दे सकते हैं, ठीक है, एज ए ऑफिस एग्जीक्यूटिव। तो ऑफिस एग्जीक्यूटिव आप उसको वर्क बता सकते हैं, ठीक है, लेकिन मानना नहीं मानना डिपेंड करता है लाइन एग्जीक्यूटिव पर, ठीक है। तो उसका एग्जांपल मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये देखिए, जैसे आपको एक है आपका बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, जिसमें बीओडी लिखा है उसको बोलेंगे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, जीएम मतलब जनरल मैनेजर, डब्ल्यूएम मतलब वर्क मैनेजर, ठीक है। आप जैसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है उसके वो दो चीज़ों से मतलब इंटरकनेक्टेड होता है, एक तो उसका सेक्रेटरी और उसका और दूसरा उसका लीगल एडवाइजर, ठीक है। जनरल मैनेजर होता है, जनरल मैनेजर का कॉन्टेक्ट कहाँ का होता है, अकाउंट ऑफिसर, ठीक है, और जो उसका पर्सनल मैनेजर होता है वो, ठीक है। उसके बाद सेल्स मैनेजर, ठीक है, उसके बाद परचेस मैनेजर, ठीक है, या परचेस इंजीनियर, ये जितने भी जनरल मैनेजर से कनेक्ट होते हैं। उसके बाद हम वर्क मैनेजमेंट की बात करें तो डिजाइन इंजीनियर उससे कनेक्ट होता है, ठीक है। उसके बाद इंडस्ट्रियल इंजीनियर उससे कनेक्ट होता है, उसके बाद स्टोर ऑफिस होता है, तो वो वर्क मैनेजर से कनेक्ट होते हैं। अब इसमें क्या होता है कि जैसे सेक्रेटरी है, सेक्रेटरी अपनी बात को बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के पास रख सकता है, लीगल एडवाइजर अपनी बात रख सकता है, ठीक है, सेल्स मैनेजर भी अपनी बात रख सकता है, अकाउंट ऑफिसर अपनी बात रख सकता है, लेकिन डिसीजन मेकर कौन होते हैं, जो आपकी लाइन में है। लाइन मतलब board of director, general manager और वर्क मैनेजर, मतलब जो भी डिसीजन होगा डिपेंड करेगा इन्हीं के ऊपर। ये सब जो उसके साइड में जितने भी आपको कंपोनेंट दिख रहे हैं वो सब सिर्फ क्या दे सकते हैं, एडवाइस दे सकते हैं। तो ये होता है आपका लाइन एंड staff organization. ठीक है जी, क्लियर हो गया। तो ये हो गया आप लाइन एंड स्टाफ Organization. अब अगर हम लर्निंग आउटकम की बात करें तो इससे क्या होती है, एक जो मैंने आपको बताया, एक तो आपका टाइप ऑफ Production के बारे में आपको आइडेंटिफाई होगा, ठीक है। उसके बाद Organization को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, टाइप ऑफ Organization को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। Responsibility of every relative person to company organization, मतलब कि किसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी हो सकती है उन पर बात कर सकते हैं। और भी इनसे संबंधित चीज़ों को आप लर्निंग आउटकम के माध्यम से समझ सकते हैं कि आपको ये सब चीज़ें यहाँ पर सीखने को मिली हैं, ठीक है। उसके बाद रिसर्च स्कोप की बात करें तो प्रोडक्ट, जैसे Production मैनेजमेंट हो गया, सप्लाई चेन मैनेजमेंट हो गया, क्वालिटी ऑफ वर्क मैनेजमेंट हो गया, set the standard of better work environment, production line, ये इसके रिसर्च स्कोप हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद जो रेफरेंसेस है वो मैंने आपसे बात कर दी, ठीक है। तो ओवरऑल ये हुआ कि आपको मैंने इस तरह डिस्क्रिप्शन दे दिया है, ठीक है। चलिए अब मैं थोड़ा सा आप लोगों को इसका एक आ, आ, मतलब आ, सिंपल मैं आपको इसका एक रिवाइज करा देता हूँ, ठीक है। तो आपको एक बार फिर क्लियर हो जाएगा। अगर कहीं कोई चीज़ आप लोगों को बाई मिस छूट गई होगी तो आप लोग उसको दोबारा से समझ सकते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले तो मैंने आपसे बात की थी टाइप ऑफ Production की। तो टाइप ऑफ Production में कितना, एक जॉब Production, दूसरा बैच Production, तीसरा फ्लो Production. तो जॉब Production क्या होता है, ऐसा एग्जाम्पल या ऐसा प्रोडक्ट जो ऑर्डर के बेसिस पर जब बनाया जाता है और जब तक वो ख़त्म नहीं होता तब तक दूसरा प्रोडक्ट नहीं बनाया जाता है, ठीक है। जॉब Production हो गया। बैच Production मैंने क्या बताया था कि ऐसा प्रोडक्ट जो बैच में कंप्लीट होता है और फिर वो मार्केट में पहुंचता है, उसको बोलते हैं बैच Production. फिर मैंने आपको बताया था फ्लो और कंटिन्यूस Production, मतलब फ्लो और कंटिन्यूस Production क्या होता है कि ऐसा Production जो कि जो कंटिन्यूसली हो रहा है, रेगुलर बेसिस पर हो रहा है, उसको हम क्या बोलते हैं, फ्लो और कंटिन्यूस Production, ठीक है। फैक्टर अफेक्टिंग Production में जैसे मैंने नेचर की बात की थी, नेचर में मतलब जैसे जहाँ पे आपका Production हो रहा है वो उसकी लैंड की बात करें तो वो कैसी है, ठीक है। मान लो पहाड़ी अच्छे पहाड़ी क्षेत्र पर है तो वहाँ पर आपका Production ठीक है कि नहीं है, इन्वायरमेंट कैसा है, ठीक है। ने-, जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, जैसे मान लो ठंड है, सर्दी है, वहाँ पे हीट ज़्यादा है या वहाँ पे सर्दी ज़्यादा रहती है, तो वो भी डिपेंड करेगा आपके Production को इफेक्ट करेगा, ठीक है। उसके बाद लेबर, लेबर मतलब कि जो लेबर की वर्किंग कैपेसिटी है वो भी डिपेंड करेगी कि आपका Production कैसा होगा, ठीक है। अगर वर्कर बहुत अच्छी तरह काम करेंगे तो आपका Production बेटर होगा, नहीं अच्छी तरह काम करेंगे तो नहीं होगा। इसी प्रकार से कैपिटल की बात करें तो फैक्ट्री की बिल्डिंग मतलब उसका स्ट्रक्चर कैसा है, मशीनरी पार्ट कैसे हैं आपके, टूल्स कैसे हैं, पुराने तो नहीं है, रॉ मटेरियल कैसा है आपका, रिक्वायरमेंट के बेसिस पर आपको सफिशिएंट है कि नहीं, तो ये सब चीज़ें भी डिपेंड करेंगे। इंटरप्राइज मतलब कि Organization, ठीक है, Organization जो आपने जिसके थ्रू आपका प्रोडक्ट बनना है उसका नाम भी बहुत ज़्यादा हद तक इफेक्ट करता है किसी भी Production के लिए, ठीक है। क्योंकि अगर प्रोडक्ट बिक रहा है तो अगर कभी-कभी नाम से बिकता है तब उससे नाम के बिकने से भी Production क्या ग्रोथ होती है, ठीक है।
तो ये बताया था। फिर मैंने आपको प्रोडक्टिविटी के बारे में बताया, जिसमें बताया था कि आउटपुट अपॉन इनपुट, मतलब कि जो आपका आउटपुट है और जो इनपुट है उनके मैथमेटिकली अगर देखें तो उनके रेशियो को हम क्या बोलते हैं, प्रोडक्टिविटी बोलते हैं। आउटपुट और इनपुट के मैंने आपको एग्जाम्पल यहाँ पे बताए थे, profit, product, appraisal, social benefits, ये क्या है आपके आउटपुट एग्जाम्पल है। इनपुट एग्जाम्पल क्या है, land, building, equipment, money, machine, labour, ये क्या है आपके इनपुट एग्जाम्पल है, ठीक है। उसके बाद मैंने आपसे Organization के बारे में बात की, तो Organization क्या है, एक तरह का मैकेनिज्म है या एक तरह का स्ट्रक्चर है जिसमें बहुत सारे लोग या वर्कर आपस में मिलकर इफेक्टिव काम करने की मतलब कोशिश करते हैं या करने की उनकी ज़रूरत होती है, उसी को हम Organization बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर मैंने आपको टाइप ऑफ Organization के बारे में बताया, तो टाइप ऑफ Organization में ऐसे लाइन और मिलिट्री Organization बताया, जिसमें क्या होता है कि एक लाइन में Production होता है, ठीक है, जैसे मैंने एग्जाम्पल के तौर पर बताया था आपको, ठीक है। उसके बाद जो Production होता है वो, सॉरी Production नहीं, Organization जो आपकी लाइन Organization होती है वो अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी पे डिपेंड करती थी, ठीक है। मतलब हर अथॉरिटी के पास अपने से नीचे वाली अथॉरिटी को काम देने की या काम असाइन करने की अथॉरिटी होती है, इवनली उसको डिसमिस करने की, उसके ऊपर डिसिप्लिन एक्शन लेने तक की उसके पास एक पावर होती है, तो उसको बोलते हैं हम लाइन Organization, ठीक है। दूसरा बताया था मैं, उसका वर्क मेजरमेंट की बात बताई थी मैंने कि वर्कर कैसे काम करेंगे, फील्ड मैनेजर की सुनेंगे, फील्ड मैनेजर किसकी सुनेगा, सुपरिटेंडेंट की सुनेगा, सुपरिटेंडेंट किसकी सुनेगा, वर्क मैनेजर की। तो जो जिसकी सुनेगा वो उसी की सुनेगा, उसके अलावा किसी की नहीं सुनेगा, ठीक है। ये क्या होता है आपका स्केलर Organization। उसके बाद मैंने आपको फंक, जो फंक्शनल Organization बताया। फंक्शनल Organization में आपको क्या बताया था कि जैसे कि हम अथॉरिटी की बात करते हैं, वर्क की बात करते हैं, तो उसमें क्या होता है कि जैसे हर अथॉरिटी को एक अ, मतलब पावर होती है कि वो वर्कर से डायरेक्ट अपनी बात रख सकते हैं, ठीक है। उसके लिए आपको ज़रूरी नहीं है कि आप फील्ड मैनेजर हैं या फील्ड सुपरिटेंडेंट हैं या फील्ड, अ, अ, मतलब, अ, अ, सुपर, अ, फील्ड सुपरिटेंडेंट है तभी आप बात कर सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर आपको आप कोई भी अथॉरिटी है आप वर्कर से जाके बात कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका फंक्शनल Organization था। उसके बाद लाइन और स्टाफ Organization में मैंने क्या बताया था कि उसका एग्जांपल बता देता हूँ कि जैसे board of director, general manager और वर्क मैनेजर यही डिपेंड करते हैं कि इनको कौन से ऑर्डर फॉलो करना है, कौन से ऑर्डर फॉलो नहीं करना है, ठीक है। और जो भी आप लोगों को एडवाइजरी मिली है या जो भी एडवाइस दी गई है उन एडवाइस को आपको फॉलो कराना है नहीं कराना है, वो सिर्फ लाइन प्रोडक्ट्स, मतलब लाइन में जो होते हैं, मतलब कि board of director, general manager, work manager, यही डिपेंड करते हैं, ठीक है। उसके बाद लर्निंग आउटकम मैंने आपको बता दिए थे, रिसर्च स्कोप बता दिए थे, ठीक है, रेफरेंसेस आपके सामने थे, ये भी मैंने आपको बता दिए हैं। So thank you very much. और अब जो हम नेक्स्ट लेक्चर अब पढ़ेंगे उसमें हम, अ, अ, वर्क स्टडी के बारे में, मेथड स्टडी के बारे में स्टार्ट करेंगे, ठीक है जी। So thank you very much.